हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका एक बार फिर One For Tech चैनल पे। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ HTML5 tutorial series का एक और नया वीडियो। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे HTML के अंदर Empty Elements और Container Elements कौन से होते हैं, Empty Elements और Container Elements का मीनिंग क्या होता है। तो मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आखिर तक देखिए। चलिए बिना और देर किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Empty Elements की। तो दोस्तों, जब हमने HTML5 सीखना शुरू किया था तब मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि जब भी आप किसी एलिमेंट को ओपन करोगे तो आपको उसको क्लोज करना ज़रूरी है। यानी कि जो भी एलिमेंट्स हम यूज़ करेंगे वो हम हमेशा एक पेयर में यूज़ करेंगे, opening tag and closing tag. लेकिन HTML5 के अंदर कुछ एलिमेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता है, उनको बस हम ओपन कर देते हैं और छोड़ देते हैं। उन एलिमेंट्स को कहते हैं Empty Elements या फिर एम्प्टी टैग्स। ऐसे एलिमेंट्स जिनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता है उन एलिमेंट्स को कहा जाता है Empty Elements. हालांकि इनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता है, लेकिन फिर भी ये इतने स्ट्रांग होते हैं कि हमारी वेब पेज पे कुछ ना कुछ एक्शन से परफॉर्म कर पाएंगे। अब बात करते हैं Empty Elements के कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स की। तो सबसे पहले हमारा बी आर टैग। ये बी आर टैग क्या काम करता है, हमारा जो भी टेक्स्ट होगा उसको ब्रेक करना, और जो भी हम टेक्स्ट लिखना चाहते हैं अगर हम उसको न्यू लाइन पे लिखना चाहते हैं तो हम बी आर टैग का यूज़ करके न्यू लाइन पे आ सकते हैं। देन है हमारा एच आर टैग। अब इस एच आर टैग का यूज़ इसलिए किया जाता है ताकि हम अपने वेब पेज पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन डिस्प्ले कर सके। अब ये कई बार इसलिए भी यूज़ किया जाता है ताकि हम अपने वेब पेज को डिफरेंट सेक्शंस में डिवाइड कर सके। नेक्स्ट है हमारा इमेज टैग। इमेज टैग का काम क्या होता है कि ये हमारे वेब पेज पे इमेजेस को डिस्प्ले करेगा। देन है हमारा Link Tag. ये Link Tag क्या काम करता है, हमारे वेब पेज और किसी एक्सटर्नल रिसोर्स के साथ कनेक्शन एस्टेब्लिश करता है। जैसे मान लो अगर आपको कोई सी एस एस या जावास्क्रिप्ट फाइल आपके वेब पेज के साथ जोड़नी है तो आप इस Link Tag का यूज़ करके वो काम कर सकते हो। देन है हमारा Meta Tag. अब ये Meta Tag क्या काम करता है, आपके वेब पेज के बारे में और बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। बी आर टैग और एच आर टैग के बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था, Text Formatting in HTML, तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो। Link Tag and Meta Tag के बारे में भी सेपरेट वीडियो चैनल पे अपलोडेड है, तो आप ऊपर आई बटन क्लिक करके इनके बारे में भी सीख सकते हो। मैं रेकमेंड करूंगा कि आप पहले Link Tag और Meta Tag के बारे में सीखिए क्योंकि बहुत ही यूजफुल वीडियो है वो। एंड जो इमेज टैग है उसके बारे में चैनल पे इस वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो अपलोड होने वाली है। सो ये थे कुछ कॉमन एग्जांपल्स Empty Elements की। अब बात करते हैं Container Elements. दोस्तों Container Elements को आप एक बिल्कुल empty tag का बिल्कुल अपोजिट समझिए। यानी कि empty tag में क्या होता था, जिनका कोई क्लोजिंग एलिमेंट नहीं होता था, लेकिन Container Elements का क्या होगा, ओपनिंग टैग भी होगा एंड क्लोजिंग टैग भी होगा। अब ये Container एलिमेंट जो होता है वो बेसिकली तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। सबसे पहले आता है हमारा ओपनिंग टैग, देन उन बीच में आता है हमारा कंटेंट जो कि हमारे वेब पेज को हम वेब पेज में हमको दिखाना है, देन आता है हमारा क्लोजिंग टैग।
अब दोस्तों कंटेनर टैग या कंटेनर एलिमेंट को आप एज एक स्विच की तरह देख सकते हो, यानी कि अगर आपने किसी टैग को ओपन कर दिया तो स्विच ऑन हो गया और जब तक आप उसको क्लोज नहीं करोगे वो टैग बंद नहीं होगा, उसका जो इफेक्ट है वो चलता ही रहेगा। मान लो आपने किसी बल्ब को चालू कर दिया और उसको चालू ही रख दिया, उसका स्विच जो है ऑन ही छोड़ दिया, तो क्या होगा, जब तक कि वो स्विच ऑफ नहीं होगा वो बल्ब चलता ही रहेगा। इसी तरह काम करता है हमारा कंटेनर टैग भी। मान लो किसी टैग को आप क्लोज करना भूल जाते हो तो फिर क्या करेगा ब्राउज़र, जब तक कि उसको उसका क्लोजिंग टैग नहीं मिल जाता है तब तक वो सेम इफेक्ट हमारे वेब पेज में अप्लाई करता रहेगा। अब थोड़ा थेरोटिकली समझने में आपको थोड़ी तकलीफ हो रही होगी, इसलिए हम क्या करते हैं, सबलाइम टेक्स्ट ओपन करते हैं और इसे प्रॉपर कोडिंग लैंग्वेज में समझने की कोशिश करते हैं। सो, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक HTML का कोड बना के रखा है। अब आप इस कोड में देख सकते हो कि यहाँ पे एक सबसे पहले टाइटल ओपन हुआ है एंड then यहाँ पे टाइटल क्लोज हुआ है और इसके बीच में हमारा कंटेंट है जो कि हमारे वेब पेज में टाइटल की तरह काम करेगा। सो बेसिकली ऐसे एलिमेंट्स को कहा जाता है Container Elements या फिर कंटेनर टैग्स, ओके, जिनका एक ओपनिंग टैग भी होता है और क्लोजिंग टैग भी होता है, ऐसे एलिमेंट्स को कहा जाता है कंटेनर एलिमेंट। तो इस हिसाब से क्या हुआ, ये जो हेड है ये भी हमारा कंटेनर एलिमेंट हुआ, देन ये जो बॉडी है वो भी हमारा कंटेनर एलिमेंट हुआ, ये HTML है ये भी हमारा कंटेनर एलिमेंट हुआ। तो ये होते हैं कंटेनर एलिमेंट्स। अब आपको यहाँ पे कुछ टैग्स ऐसे भी दिख रहे होंगे जिनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं है, जैसे कि यहाँ पे Meta Tag है, यहाँ पे तो ये ओपन तो हुआ है लेकिन इसका कोई क्लोजिंग टैग नहीं है। बिल्कुल उसी तरह ये एच आर टैग और ये बी आर टैग, इनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं है। सो, ऐसे एलिमेंट्स को कहा जाता है Empty Elements, जिनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता है ऐसे एलिमेंट्स को कहा जाता है Empty Elements. अब कंटेनर एलिमेंट्स के बारे में एक चीज़ जो कि हमको हमेशा याद रखनी है, लेकिन उसके पहले हम क्या करते हैं, इस वेब पेज का आउटपुट देख लेते हैं। इसको हम ओपन इन ब्राउज़र करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का इसका कुछ आउटपुट है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हेडिंग वन है, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, empty elements and container elements, यानी कि ये हेडिंग हमारे वेब पेज पे डिस्प्ले करेगा। लेकिन मान लो कि ये मैं हेडिंग को क्लोज करना भूल जाता हूँ, ओके, और अब देखते हैं इसका आउटपुट हम। तो आप देख सकते हो कि क्या हुआ कि इसने आगे का जो भी टेक्स्ट था उसको भी एज ए हेडिंग वन की तरह ट्रीट किया। ऐसा क्यों हुआ? आपको मैंने एक चीज़ बताई थी, याद है, कि जो कंटेनर एलिमेंट्स होते हैं वो एक स्विच की तरह काम करते हैं, यानी कि यहाँ पे ये ओपन हुआ, यानी कि यहाँ पे ऑन तो हुआ, लेकिन यहाँ पे ये किधर भी क्लोज नहीं हुआ, किधर भी ये ऑफ नहीं हुआ। इसलिए ब्राउज़र ने क्या कर दिया, इसके आगे वाला जो भी टेक्स्ट था, एच वन के बाद जो भी टेक्स्ट था उसको एज अ हेडिंग वन की तरह ट्रीट कर दिया और उसको डिस्प्ले कर दिया। अब मैं इसको क्या कर देता हूँ, यहाँ पे ये क्लोज कर देता हूँ, यानी कि मैंने इसको अभी ऑफ कर दिया। अब देखते हैं बिल्कुल सही होगा। देख सकते हो कि यहाँ पे ये बिल्कुल सही हो गया। तो ये होता है कंटेनर एलिमेंट्स के बारे में एक रूल, यानी कि जहाँ पर भी आपको इसको ओपन किया है आपको उसको सही जगह पे क्लोज भी करना है। सो गाइज बस यही था आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हमने देखा कि एम्प्टी एलिमेंट क्या होते हैं, कंटेनर एलिमेंट क्या होते हैं, अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, stay tuned and bye bye.